नमस्कार साथी, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में हम छायावादी कवि जयशंकर प्रसाद के ऊपर वीडियो श्रृंखला भाग दो लेकर आए हैं साथियों। और पहली वीडियो में हमने जयशंकर प्रसाद के कहानी संग्रह के ऊपर बात की थी और महत्वपूर्ण जो कहानियाँ हैं उसके ऊपर चर्चा की थी। लेकिन इस वीडियो में हम इनकी काव्य संग्रह और उपन्यासों के बारे में चर्चा करने के लिए प्रस्तुत हुए हैं। तो साथियों, वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। पहली वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। तो साथियों, अभी हम पढ़ना शुरू कर रहे हैं जयशंकर प्रसाद के बारे में कि जयशंकर प्रसाद 1890 ईस्वी में इनका जन्म हुआ, उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में इनकी मृत्यु हुई। लेकिन कुछ विद्वान मानते हैं अठारह सौ निवासी ईस्वी में इनका जन्म हुआ। ठीक है, तो ये देख लीजिएगा। तो इनका जन्म काशी के एक संपन्न घराने में हुआ था जो सुंगनी सहू के नाम से प्रसिद्ध है। ठीक है, उन्होंने आठवीं कक्षा तक शिक्षा पाने के बाद घर पर ही संस्कृत, हिंदी, उर्दू और अंग्रेजी सीखी। प्रारंभ में इन्होंने ब्रज भाषा में कविताएं लिखी, किंतु बाद में खड़ी बोली में कविता करने लगे। इनकी काव्य कृतियों में भाषा, छंद, भाव आदि की दृष्टि से अनेक रूपता दिखाई देती है। कवि होने के साथ साथ ये गंभीर चिंतक भी थे। कामायनी में इन्होंने यंत्र और तर्क पर आधारित समाज के चित्रण के साथ साथ शैव दर्शन शैव दर्शन की अभिव्यक्ति भी की है। तो साथ ही आपको बता दूं कि रामचरितमानस के बाद अगर सबसे महत्वपूर्ण महाकाव्य, जब प्रसिद्ध महाकाव्य में अगर कहूँ हिंदी में कौन सा है तो वो कामायनी है। ठीक है, इसको आपने ज़रूर पढ़ना है। ठीक है, तो इस प्रकार आधुनिक होते हुए भी प्रसाद सहज ही प्राचीन गरिमाशाली परंपरा से जुड़ जाते हैं। इनकी काव्य रचनाएं इस प्रकार से हैं। तो साथ ही इनकी काव्य रचनाओं के बारे में पढ़ लेते हैं। उर्वशी 1909 में, ठीक है, उर्वशी एक अलग से साथियों खंड काव्य राम रामधारी सिंह दिनकर का भी है, तो भ्रमित मत होइएगा। इन्होंने एक कविता लिखी है, लंबी कविता हम कह सकते हैं उर्वशी को। जो जो रामधारी सिंह दिनकर ने उर्वशी लिखा है वो एक खंड काव्य है, प्रबंध काव्य है। तो वन मिलन 1909 में आई, प्रेम राज्य 1909 में, अयोध्या का उद्धार कविता 1910, शोको, ठीक है, आगे क्या लिखा है, ये शोकोश्वास लिखा है। ठीक है साथियों, देख लीजिएगा। शोकोश्वास कविता 1910, भबरू वाहन 1911, कानून कुसुम ये काव्य संग्रह है 1913, प्रेम पथिक ये भी काव्य संग्रह है 1913, करुणालय 1913, महाराणा का महत्व 1914, झरना 1918, आंसू 1925, लहर 1933 और कामायनी 1935 में। ठीक है, तो सभी रचना रचनाओं के जो प्रकाशन वर्ष साथियों याद करना बहुत आवश्यक है, जहाँ पर खासकर कानून कुसुम, प्रेम पथी, करुणालय, महाराणा का महत्व, झरना, आंसू, लहर और कामयानी। साथियों इसके अतिरिक्त एक और काव्य संग्रह है जहाँ पर नहीं लिखा है, जिसका नाम है चित्राधार। ठीक है, तो चित्राधर बोल सकते हैं चाहे चित्राधार बोल सकते हैं, इसको देख लीजिएगा आप क्या नाम है असल में। तो चित्राधर जो इनका काव्य संग्रह है, इसका प्रकाशन दो संस्करणों में हमें देखने को मिल जाता है। पहला 1908 में, माफ़ करिएगा 1918 में, ठीक है, ये देख लीजिएगा 1918 में इनका प्रकाशन वर्ष है। ठीक है साथियों, तो ये जानकारियाँ आपको दी मैंने नागेंद्र की पुस्तक से। तो साथियों आगे पढ़ते हैं। तो साथियों आपको बता देते हैं कि चित्राधार, ठीक है, चित्र चित्राधर नहीं है, चित्राधार है। तो इसको जान लेते हैं, इसका प्रकाशन वर्ष क्या है। ठीक है, इसका प्रथम संस्करण दो पार्टों में, दो भागों में साथियों हम कह सकते हैं कि इसका प्रकाशन हुआ था चित्राधर का। ठीक है, तो साथियों चित्राधार के प्रथम संस्करण का प्रकाशन 1918 ईस्वी में हुआ। इसमें ब्रज भाषा और खड़ी बोली दोनों की ही रचनाएं हमें देखने को मिल जाती हैं। और 1928 में इसी काव्य संग्रह का दूसरा संस्करण छपा, जिसमें केवल ब्रज भाषा की ही रचनाएं थी या कविताएं थी। ठीक है साथियों, और माना जाता है कि प्रेम पथिक और महाराणा का महत्व जो कवि काव्य संग्रह है इनका जयशंकर प्रसाद का, वो भी पहले चित्राधार में ही था, लेकिन बाद में प्रेमचंद ने उसको अलग रूप से, स्वतंत्र रूप से प्रकाशित करवाया था। ठीक है जी, जानकारियाँ मैं आपको दे रहा हूँ, आगे पढ़ते हैं। तो साथियों और जानकारियाँ चित्राधार के बारे में। चित्राधार में अयोध्या का उद्धार, ठीक है साथियों, अयोध्या का उद्धार कविता जो उनकी 1910 में स्वतंत्र रूप से प्रकाशित हुई थी, लेकिन बाद में उसको चित्राधार काव्य संग्रह में स्थान दिया गया था। तो ये याद रखिएगा, अयोध्या का उद्धार स्वतंत्र रूप से 1910 में प्रकाशित हुई थी। तो साथियों इसी कारण बहुत सारा मतभेद जो है देखने को मिल जाता है उनके प्रकाशन वर्ष, काव्य संग्रहों के प्रकाशन वर्ष के संबंध में। ठीक है, आगे साथियों पढ़ते हैं। अयोध्या का उद्धार, वन मिलन, ठीक है, प्रेम राज्य, पराग, मकरंद बिंदु, ठीक है, वन मिलन भी उनकी आपको बता दूं साथियों 1909 में स्वतंत्र रूप से प्रकाशित हुई कविता हमने पीछे ही पढ़ा अभी। ठीक है, प्रेम राज्य उनका 1909 में, वो भी 1909 में, प्रेम राज्य भी 1909 में और वन मिलन भी 1909 में ही प्रकाशित हुई थी, ये आप याद कर लीजिएगा। लेकिन बाद में चित्राधार काव्य संग्रह में इसको संकलित कर दिया गया। ठीक है, अयोध्या का उद्धार कब प्रकाशित हुई? 1910 में। ठीक है, पराग, आगे फिर मकरंद बिंदु कविताएं जैसी जो हैं वो इसी चित्राधार काव्य संग्रह में देखने को मिल जाती हैं। साथियों आगे पढ़ते हैं। अतएव सामाजिक संदर्भ के सामाजिक संदर्भ में अगर हम इसका पाठ करें तो अयोध्या उद्धार में तो इस प्रकार का देखने को मिलता है। सामाजिक संदर्भ में अयोध्या उद्धार, अयोध्या किसकी नगरी है? श्री रामचंद्र जी की नगरी है ना, उनका जन्म स्थान है, तो उनके ऊपर ये लिखा गया काव्य कह सकते हैं। आगे क्या लिखा गया है? बिन भूजी तुम अधिकृत कियो, यह अवधि नागरी सुहावनी, तही छोड़ी के चली जाहू, न तू संगर करो ले के आनी। तो ठीक है, तो ये अयोध्या का उद्धार कविता जो कि अभी चित्राधार काव्य संग्रह में संकलित है, तो ये लिख लीजिएगा। ठीक है, इसके आगे क्या कहा गया है इसके बारे में वो भी देख लेते हैं। अधिकृत सेवा स्वदेश, ठीक है, अधिकृत स्वदेश को पुनरुद्धार करने का भाव व्यक्त किया गया है। अधिकृत मतलब किसी और ने इस पर अधिकार किया गया है और अपने देश को आज़ाद करवाने का भाव जो है इसमें देखने को मिल जाता है। और साथियों, जिस वक्त ये अयोध्या का उद्धार लिखी गई थी कविता उन्नीस सौ दस में, उस वक्त तो हमारा देश वैसे ही गुलाम था। तो कहते हैं ना कि वो रचनाकार जो है मौजूदा परिस्थितियों को देखकर ही तो काव्य लिखता है। कोई भी साहित्य लिखता है तो मौजूदा परिस्थितियाँ क्या है, उस वक्त देश गुलाम था, तो अयोध्या का उद्धार कविता में यही भाव तो देखने को मिलता है कि देश गुलाम है, उसको आज़ाद करवाना है, तो कविता के माध्यम से, अयोध्या का उद्धार कविता के माध्यम से जयशंकर प्रसाद ने यही कहने का प्रयत्न किया है। ठीक है, आगे साथियों पढ़ लेते हैं करुणालय। करुणालय उनका काव्य संग्रह जो है जो उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में प्रकाशित हुआ था, अभी हमने पीछे पढ़ा। तो एक पौराणिक कृति है जी, मतलब पौराणिक रचना है। पौराणिक पता है ना, पुराणों के आधार पर लिखी गई रचना, और पौराणिक बहुत अच्छे पुराणों के जानकार हैं जयशंकर प्रसाद। ठीक है, तो ऐतिहासिक हो, पौराणिक हो, और भी बहुत सारे रचनाएं इन्होंने लिखी हैं, चाहे नाटक हो, कहानियाँ हो, चाहे उपन्यास हो। साथियों आगे पढ़ते हैं, जिसमें नारी बलि का विरोध किया गया है। नारी बलि का विरोध किया गया है साथियों इसमें करुणालय में अगर पूछ लिया जाए पेपर में कि किस काव्य संग्रह में उनकी नारी बलि का विद्रोह विरोध है। साथियों आगे सुव्रता देसीतब से मुक्ति का वर्णन भी इसमें देखने को मिल जाता है। आगे साथियों जो महाराणा का महत्व उनका काव्य संग्रह है वह कब प्रकाशित हुआ? कब प्रकाशित हुआ? उन्नीस सौ चौदह ईस्वी में प्रकाशित हुआ। ठीक है जी, तो ये भी आप लिख लीजिएगा। उन्नीस सौ चौदह ईस्वी में एक महाकाव्य भी प्रकाशित हुआ था अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध का। कौन सा था लिख डालिए वही कमेंट सेक्शन में जाकर। उन्नीस सौ चौदह ईस्वी में ही प्रकाशित हुआ था वो महाकाव्य, बहुत फेमस है, खड़ी बोली का महाकाव्य माना जाता है, पहला महाकाव्य खड़ी बोली का। ठीक है, तो साथ ही आगे पढ़ते हैं। पहले चित्राधार में संकलित था महा महाराणा का महत्व, अभी मैंने पीछे बताया ही। ठीक है, लेकिन बाद में स्वतंत्र पुस्तिका के रूप में छपा। यूँ तो यह कथानक कथात्मक काव्य है, मतलब इसको हम कथा कह सकते हैं इसमें। ठीक है, एक खंड काव्य जैसा मान सकते हैं, लेकिन किंतु इसमें ऐसी उक्तियाँ भी हैं जो प्रसाद के मानववाद से प्रभावित हैं। ठीक है, तो इसलिए कई लोग इसको खंड काव्य कहने का परहेज भी करते हैं।
आगे साथियों, जैसी हरियाली महाकाव्य महाराणा का महत्व जो काव्य है साथियों, उसमें से पंक्तियां हैं, याद कर लीजिए, पेपर में पूछी जा सकती हैं। जैसी हरियाली थी वैसी ही वहाँ महाराणा का महत्व, साथियों आपको पता ना महाराणा प्रताप की बात हो रही है यहाँ पर, ठीक है, उन्होंने युद्ध करे थे, उसके ऊपर ये काव्य संग्रह है। जैसी हरियाली थी वैसी ही वहाँ सूखे कांटे पत्ते बिखरे ढेर से, बड़े मनुष्यों के पैरों से दीन सम जो कुचले जाते थे हाय पद व्रज से। ठीक है, आगे पढ़ते हैं साथियों। अगला काव्य संग्रह है कानन कुसुम। ठीक है, कानन कुसुम का कब हुआ प्रकाशन, वर्ष क्या माना जाता है? उन्नीस सौ तेरह माना जाता है। ठीक है साथियों, तो क्रम बता देता हूँ। सबसे पहले आएगा कानून कुसुम, फिर आएगा प्रेम पथिक, फिर करुणालय, फिर महाराणा का महत्व, फिर ठीक है महाराणा का महत्व जो है उन्नीस सौ चौदह में आया था। फिर उसके आगे चित्राधार लगा सकते हैं उन्नीस सौ अठारह, फिर झरना उन्नीस सौ अठारह, ठीक है, ऐसे करके। लेकिन कानून कुसुम का जो प्रकाशन वर्ष है साथियों आपको बता दिया मैंने उन्नीस सौ तेरह। इसमें क्या है, सत्य प्रकाश मिश्र के अनुसार कानून कुसुम में चित्रकूट भारत, शिल्प सौंदर्य, कुरुक्षेत्र, वीर बालक और श्री कृष्ण जयंती आख्यानक कविताएं हैं। मतलब इसमें भी एक कथा, कहानी रूपक, आख्यान क्या होता है, कहानी, ठीक है, तो कहानी रूपक इसमें कविताएं देखने को मिल जाती हैं। श्री कृष्ण जयंती के संबंध में, वीर बालक हो सकता है वीर बालकों के संबंध में, कुरुक्षेत्र युद्ध हुआ था भाई पानीपत का वहाँ पर, माफ़ करेगा, महाभारत का युद्ध भी वहीं पर हुआ था, ठीक है, तो पानीपत अलग है, महाभारत का युद्ध हुआ था, उसके बारे में जो कथा होगी, ठीक है। तो इन आख्यानों का प्रयोग प्रसाद ने अपने समय के सामाजिक सांस्कृतिक प्रश्नों के स्वानुभूत उत्तरों के लिए किया है, जिसमें पहला प्रश्न है पूर्ण स्वाधीनता। मैंने कहा ना कि इसमें पूर्ण स्वाधीनता की बात इसलिए करी होगी क्योंकि जयशंकर प्रसाद खुद उस वक्त की परिस्थितियों के अनुकूल लिखते रहे होंगे, ठीक है। तो संवत उन्नीस सौ छियासठ से लेकर उन्नीस सौ चौहत्तर संवत विक्रमादित्य तक की स्फुट रचनाएं इसमें देखने को मिल जाती हैं। इसमें जो जो रचनाएं हैं इसमें कथात्मक रूप से लिखी गई कविताएं हैं, ठीक है साथियों। तो आगे पढ़ लेते हैं साथियों, और क्या लिखा गया है इसमें, और विशेषता बताई गई है कानून कुसुम की। प्रसाद की चेतना इसमें देखने को मिल जाती है, स्वतंत्रता, समानता, देश प्रेम, विश्व प्रेम की चेतना भी देखने को मिल जाती है और समग्रिक रूप में लोक मंगल की चेतना भी देखने को मिल जाती है। तो ये काव्य पंक्ति कानून कुसुम की है। क्या कहा जा रहा है, कानून कुसुम में उनकी एक गान कविता है। क्या कविता है कि जननी जिसकी जन्मभूमि हो, वसुंधरा ही काशी हो, विश्व स्वदेश भ्रातृ मानव हो, पिता परम अविनाशी हो, ठीक है। तो ये कुसुम कानून कुसुम की काव्यकृति की जो रचनाएं हैं देखने को मिल जाती हैं। ठीक है साथियों, झरना, झरना का अगर हम प्रकाशन कहें तो दो वर्गों में बांट सकते हैं। पहला प्रकाशन वर्ष उनका हुआ 1918 में पहला संस्करण का, दूसरे संस्करण का प्रकाशन है 1927 में। साथ ही ये दो भागों में क्यों प्रकाशित की जाती थी साथियों, इसलिए की जाती थी क्योंकि जब 1918 में प्रकाशन हुआ होगा इस काव्य संग्रह का, तो उसमें हो सकता है 10, 12 या 13, मान लेते हैं 10 उसमें कविताएं थी। लेकिन जब 1927 में दूसरी बार हुआ तो हो सकता है उसमें कुछ और ऐड कर दी गई हों जयशंकर प्रसाद के द्वारा, कुछ और कविताएं, हो सकता है 10 की बजाय फिर उन्होंने 10 और उसमें लिखकर ऐड की हों। ठीक है साथियों, तो इस प्रकार से दो वर्गों में प्रकाशित हो जाता है कोई भी रचना संग्रह या काव्य संग्रह। ठीक है, आगे क्या लिखा जा रहा है उसके बारे में पढ़ लेते हैं। यह पहले संस्करण का परिवर्धित रूप है, इसमें प्रेम के विविध रूपों का चित्रण देखने को मिल जाता है, किंतु दीन दुखियों एवं वंचितों के दुख दुख की ओर भी कवि दृष्टि बनी हुई है। लेखक के चिंतन में लोक कल्याण का तार टूटा नहीं है। झरना कविता में प्रसाद जी कह रहे हैं। साथियों आपको बता देता हूँ, कह रहे हैं जो बाद में बात करते हैं, झरना काव्य संग्रह से ही छायावाद की शुरुआत बहुत सारे विद्वान मानते हैं। ठीक है जी, आप लिख लीजिए, झरना काव्य संग्रह से ही बहुत सारे विद्वान मानते हैं कि छायावाद यहीं से शुरू हुआ। ठीक है, हालांकि जयशंकर प्रसाद की आंसू कविता से आ, माना जाता है कि उनकी शुरुआत हुई थी, छायावाद की शुरुआत हुई थी। ठीक है, आंसू कविता से। लेकिन साथियों यह भी नहीं भूलना चाहिए कि विद्वान यह भी मानते हैं कि झरना काव्य संग्रह से छायावाद की शुरुआत हुई थी। ठीक है, तो इसमें जो पंक्ति है झरना काव्य संग्रह की वो देख लीजिए। ताप में जीवन शीतल करना, सत्य जह तेरी सुगराई में, प्रेम के पवित्र प्रवाही में। ठीक है, आंसू काव्य संग्रह इनको पढ़ लेते हैं। आंसू काव्य संग्रह के बारे में क्या कहा जा रहा है, तो इसका पहला जो संस्करण हुआ था साथियों ये हुआ था 1925 ईस्वी में। दूसरा प्रवर्धित संस्करण जो हुआ 1933 में। इसको भी साथियों दो भागों में प्रकाशित किया था। ठीक है, पहला संस्करण का प्रकाशित हुआ था 1925 में, दूसरा 1933 में निकली। ठीक है, तो इसमें क्या कहा गया, आंसू को सामान्यतः विरह काव्य भी कहा जाता है, जिसमें आलोचकों को प्रसाद के व्यक्तिगत जीवन की झलक देखने को मिल जाती है। आलोचकों का कहना है कि इसकी व्यक्तिगत वेदना धीरे धीरे लोक वेदना में परिवर्तित होती जाती है।
तो साथियों अभी हम लहर के बारे में बात करेंगे। उनका लहर काव्य संग्रह जो है 1933 ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। लिख लीजिएगा, 1933 ईस्वी में उनका अन्य संग्रह है ये। तो इसमें कुछ कविताएं ऐतिहासिक घटनाओं पर आधारित हैं, जिसमें देश प्रेम, सामयिक स्थिति का परिचय देखने को मिल जाता है। अशोक की चिंता, पशोला की प्रतिध्वनि, शेर सिंह का शास्त्र, ठीक है जी साथियों, मोस्ट इम्पोर्टेंट, मैं इसमें वो मोस्ट इम्पोर्टेंट में रखूँगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कविताएं साथियों दे दी कि लहर में कौन कौन सी कविताएं फेमस हैं। वैसे तो बहुत सारी हैं, लेकिन दो चार के नाम मैं लेकर आया हूँ। अशोक की चिंता, पेशोला की प्रतिध्वनि, शेर सिंह का शास्त्र शस्त्र, ठीक है, जो संपर तो जो समर्पण, ऐसी ही कविताएं हैं। तो साथियों ये नाम याद कर लीजिएगा। लहर का प्रकाशन वर्ष 1933 में हुआ। साथियों जो सबसे इम्पोर्टेंट कृति उनकी मानी जाती है वो है कामायनी। साथियों प्रकाशन वर्ष तो आपको पता ही होगा, 1935 ईस्वी में मैंने बताया। 15 सर्गों में विभक्त है यह महाकाव्य, ठीक है, और शुद्ध साहित्य खड़ी बोली में लिखा गया है। इसमें आ, मनु की गाथा है और श्रद्धा, इस मनु, श्रद्धा, ईड़ा, मानव, इसके चार पात्र हैं। मानव, मनु और श्रद्धा का पुत्र है। और साथियों इसके अतिरिक्त और बात बता देते हैं, इसमें जो विषय वस्तु है उसमें क्या है, कहानी है, देवों देवताओं का नाश हो जाता है, विलासपूर्ण जीवन व्यतीत कर रहे होते हैं, उनकी समाप्ति है, और उसके बाद मनु बच जाते हैं और किस प्रकार से अपना जीवन निर्वाह करते हैं बाद में चिंताग्रस्त होकर, ठीक है, और फिर श्रद्धा से मिलन होता है और फिर उनसे उनके बीच प्रेम संबंध होता है। बहुत सारी घटनाएं इसमें देखने को मिल जाती है। ईड़ा का जिक्र है, ठीक है, तो कहीं ना कहीं सामाजिक जो हमारे प्रतीक हैं वो देखने को मिल जाते हैं। तो प्रत्येक जहाँ पर पात्र किसी न किसी का प्रतीक देखने को मिल जाता है। इसके अतिरिक्त बता देते हैं इसमें इस महाकाव्य में है क्या, तो यह महाकाव्य मानसिक असंतुलन की व्याख्या करता है। असंतुलन, संतुलन, ठीक है, मानसिक मतलब दिमागी रूप से जो हमारी ज़िंदगी में असंतुलन आ जाता है, इनबैलेंस आ जाता है, उसको जहाँ पर व्याख्या के रूप में प्रस्तुत करा है। यह महाकाव्य मानसिक असंतुलन की व्याख्या करता है, मन के चंचल होने की बात करता है, ठीक है साथियों। तो अभी पढ़ लेते हैं इसके बारे में डिटेल से। तो प्रसाद की महत्तम मतलब महत्वपूर्ण कृति है, जिसमें श्रद्धा और मनु के सहयोग से मानवता के विकास की कथा को रूपक के आवरण में प्रस्तुत किया गया है। इसमें नारी की नारी के मुक्ति की कहानी के साथ पितृसत्ता व्यवस्था को चुनौती दी गई है और तानाशाही के विरुद्ध प्रजातंत्र की स्थापना पर जोर है। यही सरोकार प्रसाद के भी थे। इसी में वे विश्व के कल्याण की मंगल की कामना करते हैं। कर्म सर्ग में प्रसाद जी कहते हैं, कर्म सर्ग काफ़ी इंपॉर्टेंट है साथियों, ये काव्य पंक्तियाँ आप लिख लीजिए। क्या कह रहे हैं प्रसाद जी कर्म सर्ग में कि अपने में सब कुछ भर कैसे, व्यक्ति विकास करेगा, यह एकांत स्वार्थ भीषण है, अपरा नाश करेगा। औरों को हंसते देखो मनु, हंसो और सुख पाओ, अपने सुख को विस्तृत कर लो, सबको सुखी बनाओ। तो तो सीमित अवस्था में कहें तो आ, बड़े वृत्त में प्रवेश की आकांक्षा वसुदेव कुटुम्बकम, ठीक है, वसुदेव कुटुम्बकम, इसका अर्थ क्या हुआ कि पूरा विश्व जो है वो एक प्रकार का क्या है, पूरा विश्व जो है, पूरा विश्व एक परिवार है, ठीक है, इसका अर्थ यही हुआ, पूरा विश्व एक फैमिली है, परिवार है, तो हमें मिलजुल कर रहना चाहिए, राग द्वेष कम रखें, ठीक है। तो अभी हम उनके उपन्यासों के बारे में पढ़ लेते हैं। उपन्यास उनके बहुत चर्चित हैं, ठीक है साथियों। तो जयशंकर प्रसाद के उपन्यासों के बारे में पढ़ लेते हैं। प्रसाद जी केवल कवि ही नहीं थे, उपन्यासकार भी थे, निबंधकार भी थे, नाटककार भी हैं और कहानीकार भी हैं, ठीक है। तो प्रेमचंद प्रेमचंद युगीन उपन्यासकार होते हुए भी इनके उपन्यासों में मौलिकता है, मतलब अपनापन दिखाई देता है, किसी की कॉपी नहीं करते हैं ये। प्रसाद जी ने तीन उपन्यास लिखे, तो कंकाल, तितली और ईरावती, ये मृत्यु के बाद प्रकाशित हुआ। हालांकि जब जो लिख रहे थे ईरावती उपन्यास तो उनकी मृत्यु हो गई, अधूरा रह गया था, लेकिन फिर भी इसको प्रकाशित किया गया है। इनके तीन उपन्यास तीन भिन्न परंपराओं का सूत्रपात करते हैं। पढ़ लेते हैं इसको, ठीक है। तो कंकाल शुद्ध यथार्थवादी कृति है जिसमें बिना किसी मह महत्वपूर्ण या महत्ता, बिना किसी को महत्व दिए या आदर्श आरोपण के समाज की विषमता को तटस्थ भाव से चित्रित किया गया है। यह एक सामाजिक व्यंग्य है जो समाज के आवृत विकृतियों और सम, और कमजोरियों को उखाड़ उखाड़ कर उनको उन पर अट्टहास करता है। साथ ही यहाँ पर सिर्फ विषय वस्तु बताऊंगा, जब नाटकों के बारे में पढ़ा रहा हूँ तो साथ में उपन्यास, इस उन उपन्यासों के पात्रों के बारे में भी आपको बता दिया जाएगा, ठीक है साथियों। तो आगे पढ़ते हैं। तो इनका अगला जो उपन्यास है उसका नाम है तितली। तो तितली का प्रकाशन वर्ष साथियों ऊपर हमने पढ़ा, इसमें क्या है, इसमें ग्राम्य जीवन पर आधारित आदर्शवाद आदर्शवादी ये उपन्यास हम कह सकते हैं। इस उपन्यास के माध्यम से प्रसाद ने नारी समस्या के विभिन्न पक्षों को उजागर किया है। उन्होंने विधवा विवाह, अनमेल विवाह, दहेज प्रथा, कुप्रथाओं को स्थूल रूप न देकर व्यापक धरातल पर रखकर जांचने परखने का कार्य किया है। इसके अतिरिक्त उनका इरावती इनका अपूर्ण उपन्यास है, ठीक है, और इसका प्रकाशन वर्ष अभी हमने ऊपर पढ़ा। तो साथियों आपको बता देते हैं कि इरावती जो है उपन्यास, इसमें क्या है, ऐतिहासिक उपन्यास धारा का सूत्रपात यही करता है। इसकी मूल समस्या सांस्कृतिक है सांस्कृतिक है। लेखक ने अशोक की मृत्यु के पश्चात भी आर्य समाज की डगमगाती स्थिति और बौद्ध धर्म के जर्जर स्वरूप को इस उपन्यास में रूपायित करने का प्रयत्न किया है। तो ये हुई साथियों साथियों आज की वीडियो। अगली वीडियो में हम प्रस्तुत होंगे जयशंकर प्रसाद के नाटकों के ऊपर बात करेंगे, ठीक है, और निबंधों के ऊपर बात करने वाले हैं। ये वीडियो का भाग दो था। पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।